नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। देख रहे हैं आप aaj ki khabar, मैं हूं आपके साथ गौरी वर्मा। उत्तर प्रदेश में उपचुनाव से पहले सबसे ज्यादा चर्चाओं में पोस्टर वॉर है। मुख्यमंत्री yogi adityanath ने बटोगे तो कटोगे का बयान क्या दे दिया, सपा नेताओं की पूरी फौज पोस्टर वॉर में कूद चुकी है। अब हर रोज नए पोस्टर लखनऊ में देखने को मिलते हैं। सपा कार्यालय के बाहर हर दिन सीएम योगी के बयान को काउंटर करने के लिए samajwadi party नए पोस्टर के जरिए जवाब देते हुए नजर आती है। सपा नेताओं की तरफ से इस पोस्टर जंग में एक और पोस्टर चस्पा किया गया है। इस नए पोस्टर पर क्या कुछ लिखा गया है, पोस्टर किसने लगवाया है, ये तमाम जानकारियां दे रहे हैं हमारे संवाददाता अबू तलहा।
नई सुबह और एक बार फिर नया पोस्टर। हमारी मौजूदगी samajwadi party कार्यालय के बाहर है और एक बार फिर से नया पोस्टर लगाया गया है। पोस्टर में साफ तौर से लिखा है, बटोगे तो कटोगे का नारा देने वालों के मंसूबे तोड़ेंगे। हम इंडिया गठबंधन के सिपाही यूपी में मोहब्बत की दुकान खोलेंगे। ये पोस्टर आर्यन मिश्रा, छात्र नेता, लखनऊ विश्वविद्यालय की तरफ से लगाया गया है। अगर बात करें तो बटोगे तो कटोगे के नारे का जवाब हर दिन नए पोस्टर्स के जरिए दिया जा रहा है और आज एक बार फिर से नया पोस्टर लगवाया गया है। आर्यन मिश्रा की तरफ से ये पोस्टर लगाया गया है और इस पोस्टर की अगर बात करें तो देखिए, जो बटोगे तो कटोगे का जो नारा था उसको कोट करते हुए लिखा गया है कि जो बटोगे तो कटोगे का नारा देने वालों के मंसूबे तोड़ेंगे, हम इंडिया गठबंधन के सिपाही यूपी में मोहब्बत की दुकान खोलेंगे। इससे तो ये साफ है क्योंकि देखिए पोस्टर के बगल में जो तस्वीर है बिल्कुल वो akhilesh yadav और rahul gandhi की तस्वीर लगाई गई है। तो इससे ये भी बताया जा रहा है कि जो गठबंधन है वो बहुत अच्छे से गठबंधन चल रहा है और इसी तरह से ये गठबंधन बना रहेगा। फिलहाल अगर बात करें उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath के नारे की, बटोगे तो कटोगे, उसका जवाब हर रोज नए पोस्टर के जरिए दिया जा रहा है। हालांकि अगर प्रधानमंत्री narendra modi की बात करें तो उन्होंने भी बटोगे तो कटोगे के नारे का समर्थन किया और अपनी कई रैलियों में इस, इसको कोट करते हुए कई और भी नारे दिए। फिलहाल अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश में उपचुनाव से पहले पोस्टर वार जो है वो पूरी तरह से जारी है और ये ज़रूर कह सकते हैं कि जो नारा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath ने दिया था उसका जवाब हर दिन एक नए पोस्टर्स के जरिए दिया जा रहा है। वीडियो जर्नलिस्ट शुभम के साथ मैं अबू तलहा, aaj ki khabar, लखनऊ।
अब पोस्टर वॉर को लेकर उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री ओम प्रकाश राजभर ने क्या कुछ कहा है, ये भी सुनिए।
जनता का ध्यान भटकाने के लिए कि हमने चार बार सरकार चलाई, पचास साल चलाई, हमने आपके लिए कुछ नहीं किया। इस नाते सपा बसपा के लोग पोस्टर वार कर रहे हैं ध्यान भटकाने के लिए कि हम जब सत्ता में आते हैं तो अति पिछड़ों का, दलितों का, मुसलमानों का हक लूटते हैं। इस नाते वो पोस्टर लगा लगा करके सबका ध्यान भटका।
ओम प्रकाश राजभर के इस बयान का जवाब samajwadi party के प्रवक्ता फखरुल हसन चांद ने भी दिया है। क्या कुछ कहा है फखरुल हसन चांद ने, आप भी सुनिए।
देखिए, ओम प्रकाश राजभर जी अब उत्तर प्रदेश की राजनीति में कहाँ रह गए हैं। जितने चुनाव लड़ते हैं, जितने चुनाव लड़वाते हैं, वो चुनाव हार जाते हैं। केवल बोलते हैं। जो नौजवान अब इलाहाबाद में धरना प्रदर्शन कर रहे थे, उनसे भी कह रहे थे कि आइए हमारे पास, हम आपकी बात मुख्यमंत्री तक पहुंचाएंगे। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती वालों से भी कहा था आइए हम आपकी बात पहुंचाएंगे। न्याय तो न्यायपालिका से मिला, कहाँ कुछ कर, होता है। तो ओम प्रकाश राजभर जी केवल बोलते बहुत हैं, करते कुछ भी नहीं है। जनता ने देख लिया है कि ये बोलने वाले हैं, इनके बस का कुछ नहीं है। इसलिए राजनीति में आ, बोल उनका वो बोलते रहें, हम अपना काम करते रहेंगे। samajwadi party उपचुनाव में नौ की नौ सीटें जीतने जा रही है। ओम प्रकाश राजभर जी को तो इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने कोई तवज्जो भी नहीं दी, उनको कोई सीट भी नहीं दी है। वो बेवजह बेगानी शादी में अब्दुल्ला दुल्हाने वाली जो कहावत होती है उसको चित्रार्थ कर रहे हैं। देखिए ओम
चूंकि अब उपचुनाव नजदीक है तो सियासत भी पक रही है और पोस्टर वॉर की इस आग में सियासत की रोटी सेकी जा रही है। लगातार पोस्टर वॉर जारी है, लगातार बयानबाजी जारी है। अब आगे क्या होगा, उपचुनाव में क्या नतीजे आएंगे, ये देखना दिलचस्प रहने वाला है। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए आप aaj ki khabar.